Hello guys welcome to our channel maths concept academy मेरा नाम रवि, मैं आपके लिए मैथमेटिकल कंटेंट और साथ साथ के के अपडेट लेके आता हूँ। तो कई समय पहले ये वीडियो बनाना चाह रहा था, कई समय पहले मतलब जैसे ही डी ट्रिपल एस बी का T G T P G T का नोटिफिकेशन आया था, मैं तभी इस वीडियो को बनाना चाह रहा था, लेकिन मैंने दिखाया था हमारे घर में के स्टाफ क्वार्टर्स में वाइट वॉश हो रहा था, पुताई जिसे हम कहते हैं तो इसीलिए नहीं बना पाया। कई बच्चों के पर्सनल कमेंट थे। अच्छा पहले टाइटल आपने देख लिया केवीएस को जवाब। कई बच्चों के कम मेल थे आ, कि सर मेरा T triple K V S T G T या पीजीटी में सिलेक्शन नहीं हो पाया। मेरे साथ वालों का हो गया मेरे भाई का हो गया मेरे बहन का हो गया मेरे पड़ोसी का हो गया। तो क्या मैं डी ट्रिपल एस बी की तैयारी करूँ? मेरा हो सकता है। और पहला क्वेश्चन तो ये कि के वी एस में जिसका नहीं हुआ क्या वो D triple S B qualify कर सकता है? और दूसरी बात कि अगर मैं D triple S B qualify कर लेता हूँ तो क्या वो के वी एस बड़ी जीत होगी? तो दूसरी बात का आंसर पहले दे देता हूँ कि नो डाउट के वी एस से कई सौ गुना बड़ी जीत होती है डी ट्रिपल एस बी। क्या कहा मैंने? के वी एस से कई सौ गुना बड़ी, हंड्रेड टाइम्स कह रहा हूँ, वन टू टाइम्स नहीं कह रहा, और ये मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, जिसमें दम हो जो करना कर लो। पता क्यों? क्योंकि दिल्ली में अगर आपकी जॉब लगेगी तो आपको डी जी एच एस जो होता है, दिल्ली गवर्नमेंट हेल्थ जो भी होता है सर्विस वगैरह स्कीम, तो उसमें क्या होता है, आपका कैशलेस ट्रीटमेंट होगा। के वी एस में नहीं है, ठीक है ना। के वी एस में मेडिकल फैसिलिटी बिल्कुल भी नहीं है, और गवर्नमेंट जॉब का मतलब मेडिकल फैसिलिटी भी होता है, ठीक। क्योंकि आदमी मेहनत करता है इसलिए कि कल को अगर कभी किसी जगह फंसे तो ये नौकरी जिसको हमने बहुत मेहनत से निकाला है, पाया है, उसको हम वो हमारी मदद कर सके। चलो, और ट्रांसफ़र कहीं नहीं होता, नो डाउट, नो हार्ड ना सॉफ्ट, जहाँ मिलेगा वहीं रहोगे, आपस म्यूचुअली इधर उधर करके, मतलब दिल्ली में ही रहोगे और कहाँ जाओगे। चलो हटाओ। दूसरा जवाब सौ गुना बड़ी होगी। पहले जवाब को कि जिन लोगों का के वी एस सेलेक्ट नहीं हुआ क्या वो डी ट्रिपल एस में सेलेक्ट कर सकते हैं? मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर आपका के वी एस सेलेक्ट नहीं हुआ तब भी आप आई एस भी क्वालिफाई कर सकते हो, बस इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका कितने सेलेक्ट नहीं हुए, मतलब कितने एग्जाम में आप सिलेक्शन नहीं ले पाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप बस किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो पूरा दिल लगा के करें और कड़ी मेहनत से करें। इतनी मेहनत कि आप ये सोच के चले कि मैं ये जॉब लेके रहूंगा, दिन रात एक करनी पड़ेगी, नो डाउट। जिसने सिलेक्शन ले लिया है वो आपसे थोड़ा सा आगे होगा, बहुत आगे होगा, लेकिन ऐसी कोई भी चीज़ नहीं जो नहीं की जा सकती। तो यानी कि आपका के वी एस सेलेक्ट हुआ ना हुआ हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप D triple S B definitely select कर सकते हैं, बस आपको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। और अगर आपका selection D triple S B में हो जाता है तो नो डाउट आप के वी एस के माया जाल से बच जाएंगे कि पहले हार्ड स्टेशन करो, सॉफ्ट करो, पाँच साल करो, तीन साल करो, उसके बाद घर पहुंचो, फिर डर लगता है डिस्प्लेसमेंट हो रहेगा, इन सब से बच जाओगे।
लेकिन एक फैक्टर और भी होता है कि मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि तैयारी करनी होती है तो नोटिफिकेशन निकलने के बाद नहीं करते, वो हमेशा पहले से होती है तैयारी। तो चलो अभी भी जिसने पहले से करा उसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ। जो अभी भी कर रहा है बहुत मेहनत करे, पूरा दम लगाए। और मैं बार बार कह रहा हूँ मौके बार बार आएँगे, किसी एक मौके को आपको अपना ड्रीम सक्सेस में कन्वर्ट करना है। बाकी मौके तो ज़िंदगी भर आते रहेंगे, लेकिन ज़िंदगी भर आप ड्रीम को रियलिटी में कन्वर्ट करने लायक नहीं रहेंगे। इसीलिए आज जो मौका मिल रहा है, अभी जो मौका मिल रहा है, उसी को आप आखिरी मौका समझे। ये मेरी गाइडेंस है और ये मेरी सलाह है। धन्यवाद।